देश के गरीब राज्यों में मनरेगा के तहत रोजगार की मांग बढ़ती जा रही है, जबकि संपन्न राज्यों में मांग कुछ घटी है। रिपोर्ट की माने तो वित्त वर्ष 21-22 के दौरान देश में मनरेगा के तहत कुल रोजगार की मांग 23.3 फीसद, जो टोटल रोजगारों में इतनी हिस्सेदारी है वो पाँच गरीब राज्यों की है। इस दौरान 22.6 फीसद हिस्सेदारी जो है वो देश के अमीर राज्यों की है। इन आंकड़ों की तुलना अगर आप 7 साल पहले के आंकड़ों से करें तो अमीर राज्यों की हिस्सेदारी 29 फीसद से ज्यादा होती थी, जबकि गरीब राज्यों की हिस्सेदारी 15 फीसद होती थी। तो जो 15 फीसद वाले राज्य थे वो अब 23 पर पहुँच गए हैं। सर, क्या वजह है कि लॉकडाउन खुल गए हैं, जो प्रवासी थे वो अब वापस आ गए हैं ऐसा लगता है, उसके बाद भी मनरेगा की मांग कम क्यों नहीं हो रही?
मनरेगा का की के रोजगार बढ़ने का आंकड़ा हमें रूरल डिस्ट्रेस का, ग्रामीण इलाकों में जो इनकम का संकट या आय का संकट बना हुआ है वो लगातार गहराता हुआ दिख रहा है। जो जिस बात की संभावना थी कि अगर शहर खुलेंगे और शहरों में कंस्ट्रक्शन और बाकी एक्टिविटी शुरू होंगी तो गाँवों से लोगों लोग वापस काम के लिए आएंगे और गाँव से पैसों का, शहरों को गाँव से गाँव को पैसों का ट्रांसफर, हस्तांतरण फिर शुरू होगा, वैसा होता नहीं दिखाई दे रहा है। दूसरी चीज़ ये कि अगर आप आंकड़ों को करीब से देखें तो आपको दिखाई पड़ेगा कि महंगाई हटाकर 2018 से लेकर 2022 के बीच में रूरल इनकम में दरअसल महंगाई को को शामिल करने के बाद कॉन्ट्रैक्शन हुआ है माइनस वन पॉइंट सिक्स परसेंट का, कोई बढ़ोतरी नहीं हुई रूरल वेजेस में, ग्रामीण इलाकों के में लोगों की कमाई में, और उसका सीधा असर हमें बाकी सारी चीज़ों पर दिखाई दे रहा है। मनरेगा की मांग गरीब राज्यों में पहले से भी ज़्यादा थी, लेकिन अब वहाँ से सबसे ज़्यादा प्रवास या पलायन हुआ है। हमने देखा था कोविड के दौरान, और जो रिवर्स माइग्रेशन हुआ था वो भी उन्हीं राज्यों में हुआ था, तो वहाँ वो काम उपलब्ध नहीं है और शहरों की तरफ वापस आने की संभावना भी शहरी अर्थव्यवस्था में हमें नहीं दिखाई देती। इसका एक, इस आंकड़े का एक और महत्वपूर्ण हिस्सा, और ये आंकड़ा उस समय आया है जब हम फेस्टिव सीजन की तरफ जा रहे हैं और भारत की कंपनियों को इस त्योहारी मौसम में सबसे ज़्यादा मांग की उम्मीद रूरल इकॉनमी से है, ग्रामीण अर्थव्यवस्था से। वहाँ ग्रामीण अर्थव्यवस्था में एक और आंकड़ा हमें परेशान करने वाला है जो लगातार हम आ, मनी सेंट्रल में, में चर्चा में लाते रहे, वो रूरल महंगाई का है। ग्रामीण इलाकों में महंगाई की दर भी शहरी इलाकों से ज़्यादा बनी हुई है लगातार, और वो महंगाई की दर और उसके बाद मनरेगा की मांग हमें ये बता रही है कि तमाम कोशिशों के बाद भी गांव में अभी जो इनकम पर या आय पर दबाव है वो बना हुआ है, रूरल डिस्ट्रेस ख़त्म नहीं हुआ है।
ज्यादा है।
मैं मनरेगा की मांग आ, पर त्योहारी सीज़न के बाद अब खरीफ की कटाई का सीज़न आएगा और खरीफ की की कटाई के सीज़न के दौरान शायद मनरेगा की मांग में कुछ कमी आएगी क्योंकि खेतों में काम शुरू होगा। लेकिन अगर आप पूरे साल का ट्रेंड देखें तो हमें डिमांड जो है वो तेईस चौबीस फीसदी के आसपास पड़ी बनती दिखाई देती है। इसमें एक और महत्वपूर्ण बात शुभम ये कि तेईस चौबीस फीसदी की मांग के बावजूद जो मनरेगा के तहत काम मिलने की औसत दर है साल की, वो घटकर तो अब तीस दिन चाल और पैंतीस दिन के आसपास भी आ गई। बहुत सारे राज्य चालीस दिन का और पैंतीस पैंतालीस दिन का भी काम नहीं दे पा रहे हैं, जबकि एक सौ अस्सी दिनों के का काम देने की साल की की शर्त थी।